मैं और मेरा वाला जो खेल है ना, वो 21 वी सदी में देश को समरुद्ध नहीं, विक्सित भारप नहीं बना सकता है, कॉंग्रेस, इन दिनों काफी बाते हो रही ही जाती की फिर से एक बार, क्यों जरूत पड़ी उनको मैं तो नहीं जानता हूं, लेकिन अगर उनको जरूत प पिछडे और आदिवासी है, कॉंग्रेस जन्मजात उनकी सबसे बड़ी विरोधी रही है, और मैं तो कभी कभी सोचता हूं, अगर बाबा साम नहों होते न, तो शायद कि A.C.S.T. को आरक्षन मिलता कि नहीं मिलता, ये भी मेरो मन में सवाव मिलता हूं, आधन ये सभाव अधिजी, और मैं ये कह रहा हूं, इसके पीछे मेरे पास प्रमान है, इनकी सोच आज से नहीं, उस समय से ऐची है, मेरे पास प्रमान, और मैं प्रमान के सिवाय में यहां कहने के लिए नहीं आया, और जब बाते महां से उठी है, तो फिर तायारी रखनी चाहिए, उनको म अधिजी, और मैं हादरपूरवक नहरूजी को इंदियों नों जादा याद करता हूं, क्योंकि हमारे साथियों के अपेक्षा रहती है, उनको तो बोलो कुछ तो बोलो, अब देखे, एक बार नहरूजी ने चिठी लिखी थी, और ये चिठी मुख्यमंत्रियों को लिखी थी, मैं उसका अनुवाद पढ़ रहा हूं, उन्होंने लिखा था, ये देश के प्रधान मंत्री, पंडित नहरूजी द्वारा, उस समय के देश के मुख्यमंत्रियों को लिखी गई चिठी है, on record है, मैं अनुवाद पढ़ता ह मैं किसी भी आरक्षण को पसंद नहीं करता, और खास कर, नौकरी में आरक्षण तो कता ही नहीं मैं ऐसे किसी भी कदम के खिलाब हूँ, जो अकुशल्ता को बढ़ावा दे, जो दोयम दर्जे की तरफ ले जाए, ये पंडित नहरू ने मुख्यमंत्रियों को लिखी हुई चिठी है, और तब जाकर के मैं कहता हूँ, ये जन्म जहात इसके विरोधी है, नहरू जी कहते थे, अगर सरकारी काम का स्तर गिर जाएगा, और आज जो आंकली गिनाते हैं, कि इतने यहाँ है, इतने यहाँ है, उसका मूल यहाँ है, क्योंकि उस समय उन्होंने रोग दिया था, रिक्रूट्मेंटी मत करो, अगर उच समय, सरकार में भरती हुई होती, और वो प्रमोशन करते करते आगे बढ़ते, तो आज यहाँ पर पहुते, पर अजबिद यह कोट पढ़ रहा हूँ, आप वरिफाई कर सकते हैं, मैं पंडित लएरु का कोट पढ़ रहा हूँ, और आजनिया सरापतिनी, लिड़ोफ पेक्वोच पिर्ट ने पर पशे रटेंश, आप तो जानते हैं नेहरु जी ने जो कहा वो कॉंग्रेस के लिए हमेशा से पत्थर की लकीर होता है नेहरु जी ने कहा मतलब पत्थर की लकीर उनके लिए दिखावे के लिए आप कुछ भी कहें लेकिन आपकी सोच ऐसे कई उदाहरों से सिद्ध होती है मैं अंगिनत उदाहर रेख सकता हूँ लेकिन मैं एक उदाहर जरूर देना चाहता हूँ